pakistan में सिरे से एक लड़ी से बहुत सारे टेररिस्ट जो हैं वो धीरे धीरे करके मारे जा रहे हैं। उसमें खालिस्तानी भी हैं, उसमें पाकिस्तानी दूसरे जो हमारे यहाँ पे जम्मू कश्मीर में ख़ासतौर पे जो ऑपरेट करते हैं वो भी हैं। बॉम्बे का जो हल्ले का मास्टरमाइंड का जो नंबर दो था, जो वहाँ के कंट्रोल रूम में बैठा हुआ था शायद, उसका वो उसका भी मर्डर हो गया। तो अब ये सारे हालात में ऐसा लगता है कि हो सकता है उसी लड़ी में जैसी ये खबर चली तो लोगों को लगने लगा कि शायद इसमें कोई सच्चाई हो। उसका रीज़न ऐसा है कि जब इतने लोग मर रहे हैं तो ये भी एक इसका भी नंबर लग गया। अब गवर्नमेंट एजेंसीज़ को कंफर्म करने में ऑफ कोर्स उसका थोड़ा टाइम लगेगा, इंडियन गवर्नमेंट एजेंसीज़ को, लेकिन pakistan की तरफ से इसके बारे में कोई बयान नहीं आएगा। उसके दो तीन कारण हैं। एक तो ऐसा है कि pakistan के लिए अभी दाऊद इब्राहिम की यूटिलिटी कितनी थी वो बड़ा एक क्वेश्चन मार्क है। डीमोनेटाइजेशन के बाद में फेक करेंसी बंद हो गई। तालिबान ने अफगानिस्तान में हज़ारों एकड़ ज़मीन जो थी वो पॉपी कल्टीवेशन थी उसको नष्ट कर दिया, तो ड्रग बनाने का जो रॉ मटेरियल उसको बड़े बड़े पैमाने पे मिलता था वो ख़त्म हो गया। तो उसके जो दो बड़े सोर्स थे इनकम के, जिसको वो आईएसआई के साथ में साझा करता था, ऐसी र्यूमर्स हैं कि 30 से 40 परसेंट उसका हिस्सा आईएसआई को जाता था, pakistan गवर्नमेंट को नहीं, आईएसआई को जाता था। तो वो बड़े दो सोर्सेज बंद हो गए। अब उसके जैसा आतंकवादी जिसको यूएस ने, यूएन ने, भारत ने इंटरनेशनल टेररिस्ट घोषित किया हुआ है, अगर वो pakistan की ज़मीन पे मिल जाए तो pakistan के लिए वर्ल्ड एजेंसीज को जवाब देना मुश्किल हो जाएगा। एफएटीएफ की अभी ब्लैक लिस्ट में जाते जाते pakistan बड़ी मुश्किल से बचा। अगर ये पूरे वर्ल्ड को पता चले कि एक्चुअली अगर pakistan एडमिट करे कि ये हमारे यहाँ से ऑपरेट कर रहा था, तो वापस एफएटीएफ का चैप्टर खुल जाएगा और फाइनेंशियल सैंक्शन लगने की पॉसिबिलिटी है जो कि pakistan आज की डेट में अफोर्ड नहीं कर पाएगा।
तो देखिए, आपने बड़े विस्तार से समझा कि pakistan के सामने दुविधा इस बात को लेकर है कि उसने भारत के दुश्मन को पनाह तो दे दी, लेकिन अब यही उसके गले की फांस भी बन सकता है, क्योंकि अगर दाऊद इब्राहिम के बारे में pakistan की सरजमी से कोई भी खबर दुनिया के सामने आती है तो एक बार फिर से pakistan का जो टेरर चेहरा है वो पूरी दुनिया के सामने आ जाएगा।